हेलो दोस्तों, welcome to Tanishk coaching classes. Friends, आज मैं आपके लिए क्लास 12th accountancy से रिलेटेड सम लेकर आया हूँ। आशा करता हूँ कि ये आपको बहुत पसंद आए। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है दोस्तों, हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और यदि आपने हमारा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, बिना देर करते हुए मैं इसकी शुरुआत करता हूं। Class 12th accountancy sum related to partnership. तो दोस्तों शुरू करता हूं मैं बिना देर करते हुए। Illustration number 6, X and Y are partners in a firm. They earned a profit of rupees 1,60,000 during the year ending 31st March 2018. According to partnership deed, profit of the firm to be distributed as under: allow interest on capital at the rate 6% per annum, interest on capital of X rupees 8,000 and Y rupees 7,500. X is entitled to annual salary of rupees 12,000. C. Interest on drawing to be charged at the rate 5% per annum और interest on drawing of X rupees 1,200 and Y rupees 2,000. Profit and loss to be divided among the partners in the ratio of 3:2. Prepared profit and loss appropriation account. तो दोस्तों, इसमें आपको फर्म का प्रॉफिट 1,60,000 रुपये दिया हुआ है और 31 मार्च 2018 को समाप्त होने वाले वर्ष पार्टनरशिप डीड के अकॉर्डिंग आपको साझेदारों के बीच लाभ हानि का विभाजन करना है। Interest allow on 6% per annum and on the interest on capital. X के पूंजी पर ब्याज 6% की दर से 8,000 रुपये ब्याज और Y की पूंजी पर ब्याज 7,500 रुपये दिया जाता है। X entitled to annual salary, X को 12,000 रुपये वार्षिक वेतन दिया जाता है और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आहरण पर ब्याज 5% पर एनम की दर से एक्स का 1200 रुपये और वाई का 2000 रुपये आहरण पर ब्याज है। Profit and loss to be divided among the partners, साझेदारों के बीच में लाभ हानि का विभाजन 3:2 में करना है। तो लाभ हानि विभाजन खाता बनाइए। तो दोस्तों profit loss appropriation account DR और इधर CR for the year ended 31 March 2018। दोस्तों कॉलम्स होंगे particular amount, particular amount. First number जब इसकी हम शुरुआत करते हैं तो क्रेडिट साइड में आप बैलेंस बीडी लिखते हैं, जिसमें आपको प्रॉफिट दिया होगा सब में, वो प्रॉफिट देख करके लिखें। तो आपको ऊपर जैसा कि क्वेश्चन में प्रॉफिट दे रखा हुआ है, ऊपर हमने देखा था प्रॉफिट है 1,60,000 का। इस प्रॉफिट को क्रेडिट साइड में आप लिख लेते हैं बैलेंस बीडी में 1,60,000। और फिर आप क्रेडिट साइड पर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आता है, अर्थात आहरण पर ब्याज। आहरण पर ब्याज आपको इसमें निकला हुआ दिया हुआ है, तो आप ये देख सकते हैं इसमें सी पॉइंट दिया है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग अर्थात आहरण पर ब्याज, एक्स का 1200 रुपये और वाई का 2000 रुपये। तो एक्स का 1200 रुपये और वाई का 2000 रुपये ब्याज लिखते हैं, आहरण पर ब्याज, और इसको प्लस करके अमाउंट वाले कॉलम में लिख देंगे और क्रेडिट साइड का हम कर देंगे टोटल। तो ये टोटल आपका हो जाएगा 1,63,200। अब आते हैं हम डेबिट साइड में। डेबिट साइड में फर्स्ट नंबर आप लिखते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, मीन्स पूंजी पर ब्याज। एक्स की पूंजी पर ब्याज ऑलरेडी आपको निकला हुआ दिया हुआ है, पॉइंट ए में दिया है allowed interest on capital 6% per annum, X का है 8,000, वाई का 7,500। अब अगर ये निकला नहीं दिया होता तो आपको इनकी कैपिटल दी होती, कैपिटल का 6% निकाल करके लिखना था, लेकिन निकला दिया है इसलिए हम डायरेक्टली ये अमाउंट डेबिट साइड में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में लिख देंगे। तो x का 8,000 और y का 7,500 और दोनों को प्लस करके अमाउंट कॉलम में लिखेंगे 15,500। सेकंड आता है एक्स सैलरी, एक्स का वेतन 12,000 रुपये। फिर टू पार्टनर्स कैपिटल, अब आपको चूंकि इस साइड लिखने को कुछ नहीं बचा तो क्रेडिट साइड के टोटल में से इन दोनों अमाउंट्स को यानी कि 15,500 और 12,000 यानी कि 27,500 माइनस करेंगे। माइनस करने के बाद आएगा 1,35,700।
ये आपका आ गया नेट प्रॉफिट। इस प्रॉफिट को हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। रेशो दिया 3:2 में, 3:2 में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे तो 1,35,700 गुणित 3/5 और y का होगा 1,35,700 गुणित 2/5। इस तरीके से हमारा ये profit loss appropriation account complete हो जाता है दोस्तों। आशा करता हूँ कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्येक वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। तो friends, thanks for watching this video.